इसमें एक रात के लिए इसको ढखक करके इस तरह से छोड़ देते हैं। दूसरे दिन इसका हम थोक बनाते हैं। थाक बनाने का मतलब क्या हुआ कि 7 फिट चाओडा और 5 फिट उचा। इसको हम पाइप अंदर डाल-डाल के बनाते हैं। किस तरह से बनाते हैं कि पहला हम एक फिट भूसा को जमीन पे दस फिट बने बीस फिट लंबाई में हम इसको फैला देते हैं अगर भूसा की मात्रा पांच कुंटल है तो पांच फिट दस फिट लंबाई में हम इसकी पाइप डालते हैं जैसा देख रहे हैं, पाइप परफोरेटेड है, इसमें छेद है, तो एक फिट उचा, साथ फिट चोड़ा, उस पे एक फिट दोनों किनारे छोड़ करके, पांच फिट में तीन पाइप को बराबर दूरी पे हम रख देते हैं, उसके उपर दो फिट हम भूसा को पुनह, ज फिर उसी प्रक्रिया में भाखते हैं, इसके पस्यात में, लाष्ट में अंतिम पाइप हम उस पर रख करके भूसा को बनियाँसा, प्लेन करके पाइप को चारों तरफ से यह भख देते हैं, इसके बाद एक पालिथेन से हम पूरे खाद को सील कर देते हैं, यानि इस परका बोड़ा होना चाहिए ये चुकी भूशा कम है तो अगर कुछ कम पड़ गया तो कोई बात नहीं ठीक है देखिए एतना छोड़िये यहाँ पर हम चिन्हा कर रहे हैं देखिए एतना और यहाँ पर ने एतना यहाँ से एतना काटिये अच्छा यहाँ पीछे क्या कर रहे हैं इसके उपर फेकिये धाई देखिए हम लोग अंदाजे नहीं है हो सकता है तब फिर बिगाड के पाइप दूसरी बात देना पड़ सकता है क्यों क्योंकि अगर material जादा होगा इसको लंबाई में हम लोग नहीं दिये हैं क्योंकि exact position पता रहता तब हम लोग लगाते हैं इसको बराबर करिये हाँ इतना ठीक है यह सब हटाईए नहीं हटाईए इस सब हटाईए पीछे करो पीछे यह एकदम पूरा प्लेन होना चाहिए हो गया देखिए अपना निगाह करके जहां कम बेसी है वहाँ पर करिए और यह पाईप का मुह कम से कम खुला रहे हां बस अच्छा चलिए बराबर हो गया रखी अब रुको थाहरी है दो पाईप उठाईए एक आदम उधर पकड़िए चलू कोई नहीं वोल्टा सीधा एक यहां रखिए और एक यहां रखिए यहर से हटिए देखिए इपाईप हिलना नहीं चाहिए भाई पहले नहीं देखिए आप ऐसे हाथ से रखते जाएए यहां बीच में चुकि भूसा बहुत कम नहीं तो वो थोड़ा सा कोई दिक्कत नहीं है जादा रहता तब आप जैसे अप एको अच्छा सा यह सब यह को बराबर करते जाएए देखिए यहां से ना गड़बर की यहा दबाईए नहीं यहां इसको दबाईए इसे लगा के छाप दीजिए फेकिये नहीं हाँ यह उठा के वहाँ पर दबाईए आद देखिए इधर उधर जो है ना बराबर करिये